दोस्तों, कुछ ही दिनों में सावन का महीना पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा और आप ये जानकारी लिए बिना ही इस सावन के महीने को छोड़ देंगे। तो इससे पहले कि ये सावन का महीना ख़त्म हो और इसमें अभी भी तीन चार दिन बाकी हैं तो इन तीन चार दिनों का लाभ उठाते हुए क्यों ना हम ऐसा कुछ करें जिससे हमारा पूरा साल भर हमारा garden, हमारा घर सबसे ज़्यादा महक उठे और वास्तु के अनुसार ही नहीं, वैसे भी हमारे घर में शुद्धता का वातावरण बना रहे। तो आइए जान लेते हैं कि हमें ऐसा क्या उपाय करना है जिससे हमारे घर का एक पॉजिटिव एनर्जी बनी रहे और उसको हम हमेशा बनाए रखें अपने garden के द्वारा। तो जैसे कि ये सावन का महीना है तो सावन के महीने में घर में लगाएँ तीन शुभ पौधे, घर में रहेगी पॉजिटिव एनर्जी और होगा धन का लाभ। आइए कुछ जान लेते हैं इन पौधों के बारे में। वैसे तो दोस्तों सभी पौधे शुभ होते हैं, कोई पौधा अशुभ नहीं होता है, बस हमें उसकी जानकारी नहीं होती है। खासकर कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा शुभ माने गए हैं। और जैसे कि हम बता दें, सावन का महीना इसलिए शुभ माना जाता है क्योंकि इस महीने में भगवान का वास होता है, तो इसीलिए इस महीने को शुभ माना जाता है। तो आइए जान लेते हैं वो कौन से तीन पौधे हैं। पहला पौधा है बेल। बेलपत्र को महादेव का सबसे पसंदीदा पौधा माना जाता है। बेलपत्र के पौधे को महादेव की शिवलिंग के पास लगाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि जब ये पौधा बड़ा हो जाता है तो इसके पेड़ के नीचे बैठ कर के महादेव की पूजा की जा सकती है और हम इसका डबल फ़ायदा भी ले सकते हैं। बेल अब डबल फ़ायदा कैसे, वो भी आपको बता देती हूँ। एक तो एक आपके घर में पौधा लग जाएगा, पेड़ लग जाएगा और दूसरा उस पेड़ से आप छाया और पत्ते और उसका फल प्राप्त भी कर सकते हैं। तो इस तरह ये डबल फ़ायदा हो सकता है। इस पौधे को लगाने से क्या होता है कि हमारे घर की जो भी नेगेटिविटी है, नकारात्मकता है, वो सब दूर हो जाती है। साथ ही इस पौधे को बीज से भी लगा सकते हैं। और दूसरे नंबर पर बात करेंगे सम्मी के पौधे के बारे में। सम्मी का पौधा बहुत ही शुभ पौधा होता है। इसके पौधे को घर में लगाने से बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है घर में और साथ ही जो भी नेगेटिविटी होती है वह दूर हो जाती है। सम्मी की पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा महत्व रखती हैं इस पौधे के लिए, क्योंकि यह पौधा बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। इसकी पत्ती और इसके फूल सभी हम महादेव पर चढ़ा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं जब महादेव जी, जब हम इसकी पत्ती और फूल को महादेव को चढ़ाते हैं। साथ ही सम्मी का पौधा घर में लगाना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे हमारे घर के वातावरण में एक शुद्धता बनी रहती है। हर कोई चाहता है कि उसका घर खूबसूरत बना रहे और सुंदर दिखे, इसलिए इस पौधे को खूबसूरती की नज़र से भी देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और हवा को शुद्ध बनाता है। साथ ही इसके बहुत सारे लाभ होते हैं जो बहुत ही एक चमत्कारिक तरह के लाभ भी होती हैं।
ब्रह्मी का पौधा एक ऐसा पौधा भी माना जाता है जो सौभाग्य और समृद्धि को आकर्षित करता रहता है। इसलिए यह पौधा आपके garden में, आपके बगीचे में होना बहुत ही ज़रूरी माना गया है। दोस्तों, अभी तक आपने इस पौधे को नहीं लगाया है तो सावन महीना ख़त्म होने से पहले पहले आप इस पौधे को लगा लीजिए, जिससे कि आपको इसका पूरा के पूरा लाभ प्राप्त हो सके। और साथ ही आप ये कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि आपने पहले से अपने garden में यह लगा रखा है। तीसरा और आखिरी पौधा है धतूरे का पौधा। धतूरा महादेव को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। कहते हैं कि धतूरा और भगवान शिव का नाता बहुत ही ज़्यादा गहरा है। धतूरे के पौधे को आप शिवलिंग शिवलिंग पर भी लगा सकते हैं। इस पौधे को लगाने से घर में सुख समृद्धि आती है और इस पौधे को घर में लगाने से यह भी फ़ायदा होता है कि आपको इसके फल और धतूरे को कहीं बाहर ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घर में ही आप इसके पौधे को तोड़कर महादेव पर चढ़ा सकती हैं। इसलिए यह पूजा पाठ में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रखता है, खासकर जब शिवरात्रि आती है, सावन सोमवार आते हैं, जब हमें शिव जी को प्रसन्न करना होता है, तब इस प्रकार के हम फलों को, पत्तियों को, फूलों को सबको इकट्ठा करके शिव जी पे चढ़ा देते हैं। आपको video अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट कर ज़रूर बताइएगा।